अरे यह मोदी ने तो हदी कर दिया यार अरे डिक्टेटर इंसान है यार छोड़ना परिशान करके रख दिया है मोदी ने नमस्ते गुरू एक दम सच बात गहीं आपने ये मोधी ने परिशान कर दिया है और पीम का काम क्या होता है मौन होकर बैठे रहना और ज्यादा से ज्यादा कुछ फाइले साइन करनी होती है और मैं कहता हूं कुछ करना ही है तो गोटाला करो कौन मना कर रहा है है अरे यार पांच साल मिले जै खोलने में वेस्ट करें उससे अच्छा अपने खाते ना भर ले क्या बोलते हो है और मोधी एक नंबर का ताना शाह है डिक्टेटर अरे बड़े-बड़े फैसले अपने दम पे ले लिए और किसी के कंदे पर बंदोग तो रखनी थी नोट बंदी काला बजारी पर रोक सर पर नहीं दिया तो पर में आई तो भाई है ना क्या जरूर है तो सुपे पांच बचे उठकर काम पे लगने के हैं अरे लोगों के आदत भी गड़ रही है उनका इसा भीए बेर देखके एक तो पूरे साल में एक भी छुट्टी नहीं लेता और गिबाली में कहा जाता है बॉर्डर पे जवानों से मिलने है यह पी ए मोदी एक दम बेकार है मेडिया वालों को कॉक्टेल पाटी नहीं देता रिपोटरों को फॉरें ट्रिप पर नहीं ले जाता और यहां तरकी आदमी को फैमिली के कोई वेल्यू ही नहीं है इनके एक भी फैमिली मेंबर को फ्ला लेकिन सुना है कि उनके भाईयों के बच्चों ने अब तक प्लेन नहीं देखा अंदर से अरे भाई आप तो रिपोटर लग रहे हैं अरे ज़रा समझाईए इन सब को ज़रा समझाईए कि भाई गरीब के घर में गैस पहुचा के और पैसे वालों के घर से गैस की सबसेड इंडिया बाढ़ते रो वास आई नहीं चाहिए हमें स्वच्छ इंडिया नहीं चाहिए हमें न्यू इंडिया हमारा ओल्ड इंडिया ही बराबर है एक टम अपनी अपनी जेबे भरो सडकों पर गंदगी करो और घर रखो चका चक सच में ऐसा पीम तो इंडिया में आया ही किसी को इंट्रेस्ट ही नहीं है लालू प्रसाद यादव को उनके बेटे को सेट करना है मुलायम सें यादव अपनी पूरी फैमली को सेट करने में लगे है सोनिय जी को राहूल को सेट करना है अरे पर यह तो सोचो कि इस देश को सेट करने में किसको इंट्रेस्ट है अगर आज मोधी फेल हुआ ना तो अगले सो सालों तक कोई प्राइम मिनिस्टर करप्शन के सामने लड़ने की हिम्मत ही नहीं करेगा सिर्फ दो हाथ जोड़ेगा और तौबा करेगा फिर बस करते रहना मेरा भारत महान मेरा आरत सर मुझे आपका नमबर दोना मैं इस पर स्टोरी करूँगा सर आपका नाम मैं हूँ विकास मैं हूँ गुचराथ सेव कर लेना